अलो दोस्तो स्वागत है आपका मेरे इस All-in-One चैनल में दोस्तो इस वीडियो में हम बात करेंगे सेवन्थ पे कमिशन से रिलेटेड अपडेट के बारे में है काफी टाइम से minimum पे और fitment factor का formula चेंज करने का या minimum पे increase करने की बाध चीज चल रही है कई जो है government की तरफ से जो है जिसों कहते हैं कि काफी अपडेट आएं बत official अपडेट अभी तरह कोई भी नहीं किया है इसी صंदर में एक नया जो है अपडेट है इसके बारे हम बात करेंगे इस वीडियो में चलिए दोस्तों बात करते हैं इस लेटेस्ट अपडेट की अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब का बटन दबाके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जिससे आने वाले हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहा है साथी साथ बेल आइकन जरूर दबाए दोस्तों सेवन्थ पे कमिशन से लेटेट जितने भी अपडेट साते हैं किक्सिमम किसी गवर्मेंट ओफिस या कोई ओफिस ओडर नहीं होता इसलिए बहुत सारे लोग यह कहते हैं कि यह ऑफिस ओडर है बेसिकली यह कोई गवर्मेंट की तरफ से नहीं है यह अपडेट जो है National Joint Council of Action जैसा कि आप सब जानते हैं कि यह organization है जो कि 7th Pay Commission या कोई और जो issues होते हैं उसके लिए जो अपनी बाते आगे रखती है और उसके according जो है meeting करती है और उसको implement कराने कोशिश करती है तो उसी संदर में अब जो है दोबारा National Joint Council of Action इन्होंने एक नया meeting के लिए एक time निकाला है जिसमें आप देख सकते हैं कि it has been decided to hold meeting of National Joint Council of Action on 19th November इसी मेंने की 19 November को जो है डेली में एक meeting होगी और उसका main जो focus होगा वो होगा improvement in minimum wage जो minimum wage अभी मिल रहा है उसको improvement जो कि काफी time से चल रहा है कि इसको जो है increase करने की बात की गई है कि 18 से 26 किया जाए साथ ही साथ जो fitment formula है उसको increase करने की इसके अलावा और जो issues हैं उसमें भी discuss करना है जैसे कि no progress in respect of NPS covered central government employees और जो issues बचे हैं इन सब पर एक तरह से joint meeting होगी जिसमें कि सारे-सारे issues को discuss किया जाएगा और इसी लिए जो जो सभी लोगों को जो इसमें जो है बुलाया गया invite किया गया जिससे कि सभी लोग इसके अपर अपने जो है important feedback, important points दे सकें जिससे की minimum wage और fitment formula ऐसे यह जो सारी चीज़ें जल्दी जल्दी implement की जा सकें इस particular update को आप जो है different website पे भी देख सकते हैं साथ ही साथ इस office order को जो है official website भी देख सकते हैं दोस्तों यह था एक important update अगर वीडियो पसंद आई तो like कीजिए share कीजिए और subscribe करना ना भूले थैंक यू फर वाचिं दिस वीडियो